स्वागत है आपका Free GK Quiz channel पे। मेरा नाम है kiran bhabar। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दिल्ली सल्तनत। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका जो ड्यूरेशन है वो है 1206 ईस्वी से 1562 ईस्वी तक। पार्ट फर्स्ट में हमने क्या क्या पढ़ा था, मुहम्मद बिन कासिम के ऊपर, महमूद गजनवी, मुहम्मद गोरी और ग़ुलाम वंश के बारे में ए टू जेड पढ़ा। जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबको हमने कवर किया। ठीक है, ये जो पार्ट सेकंड है आज का, इसमें ख़िलजी वंश, तुग़लक़ वंश, सैयद, लोदी वंश, इसके बारे में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगी, ए टू जेड सारे छोटे छोटे पॉइंट्स भी मैं कवर करवाऊंगी। ठीक है, फुल एक्सप्लेन होगा जिस तरह से हम सारी वीडियो में करते हैं। जो पार्ट थर्ड इसका आएगा उसमें इसी से रिलेटेड, इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड हंड्रेड से भी ज़्यादा एमसीक्यूज़ को मैं कवर करवाऊंगी। ठीक है, जिससे आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो, चाहे RRB, SSC, UPSC, Bank या फिर कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको इस टॉपिक दिल्ली सल्तनत से रिलेटेड क्वेश्चंस ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट के साथ हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए चैनल का नाम लिखा है Free GK Quiz, उसके सामने लिखा हुआ है रेड कलर में सब्सक्राइब, सिंपली बस उसको एक बार आपको टच करना है। चलिए, दिल्ली सल्तनत पर निम्नलिखित पांच वंशों का शासन रहा है। अगर आपने पार्ट फर्स्ट देखा है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहला जो है वो है मामलुक अथवा इसे ग़ुलाम वंश भी कहा जाता है। ग़ुलाम वंश के नाम से ही ज़्यादा फेमस है। ख़िलजी वंश, तुग़लक़ वंश, सैय्यदवंश, लोदी वंश। ठीक है, पार्ट फर्स्ट में मैंने इनको ट्रिक भी बताई थी इनको याद करने की कि एक जो जीजा होता है वो अपने साले से नाराज़ होता है, पढ़ाई का कहता है, लेकिन जी जो साला होता है वो मना मना कर देता है कि मुझसे पढ़ाई नहीं होगी। तो जो जीजा जी होते हैं वो नाराज़ हो जाते हैं साले से और कहते हैं कि गुल खिला तू साले पढ़ाई मत कर। ठीक, क्या कहते हैं? गुल खिला तू साले पढ़ाई मत कर। ठीक है, अपने साले से जीजा जी कहते हैं। तो देखिए, गुल से हो गया गुलाम, खिला से हो गया खिल, तू से हो गया तू, साले का स से हो गया सैयद और ल से हो गया लोदी वंश। ठीक है, ये समझ में आ रहा है आपको? गुल खिला तू साले से ये आप इनके वंश को क्रम से याद कर लोगे। ठीक, गुल खिला तू सा ले। ठीक है, समझ में आ गया आपको? यहाँ से आप वर्ड्स इनको पकड़ लेना। ठीक है, ये देखिए, ये बेसिक इसका चारों, ये ग़ुलाम वंश, ख़िलजी वंश, तुगलक, सैयद, ये सब तुर्की होते हैं। कौन होते हैं? तुर्की। और ये जो लास्ट का है ये अफगान है, इसको ज़रूर याद रखना। क्वेश्चन बनता है कि दिल्ली सल्तनत में इनमें से अफगान कौन है, ऑप्शन दे दिए जाएंगे। ठीक है, और पूछ लिया जाएगा कि इनमें से तुर्की कौन है। ठीक, दिल्ली सल्तनत का काल 1206 ईस्वी से प्रारंभ होकर 1562 ईस्वी तक रहा। इनको ज़रूर याद रखा करो, याद नहीं तो कम से कम ध्यान में रखा करो, इससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। क्या होता है, हम कंफ्यूज क्यों होते हैं बच्चों, क्योंकि जब ये दिल्ली सल्तनत पे यहाँ बैठा था इस ड्यूरेशन में, तो इसी समय दूसरे भारत के राज्यों में भी और भी ज़्यादा राजा थे, ठीक है। तो अगर सन याद रखते हो तो आपको समझ में आएगा कि दिल्ली सल्तनत के इस समय में और कौन सा राजा कहाँ पर था, ठीक है। इसलिए आप देखना हर राजा के नाम के आगे पीछे आपको सन ज़रूर लिखा हुआ आएगा। 320 वर्षों के इस लंबे काल में भारत में मुसलमानों का शासन व्याप्त रहा। व्याप्त मतलब बहुत ही ऊंची व्यवस्था पे रहा, ठीक है। हर जगह पर मुसलमान ही फैल गए थे इस इन 320 सालों में, ठीक है। यह काल स्थापत्य एवं वास्तुकला के लिए भी विशेष रूप से उल्लेखनीय था। स्थापत्य मतलब देखिए, मुसलमानों के ये जो सुल्तान थे इन्होंने बहुत सारे राज्यों की भी स्थापना की। वास्तुकला इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे स्मारक, गुंबज या फिर जो भी चीज़ें होती है उन सबको भी इन्होंने बनवाया था, ठीक है। तो जो भी इन्होंने बनवाए थे, जो भी इनके समय में रचनाएं लिखी गई थी, उनके ऊपर तो बहुत सारे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। चलिए देखते हैं आगे। मध्यकालीन भारत की प्रमुख घटना मुसलमानों का आक्रमण है, ठीक है। मध्यकालीन भारत की बात करते तो ये इसकी प्रमुख घटना रही है, ठीक है। प्राचीन भारत में मुसलमान नहीं थे, ये मध्यकालीन भारत में आए थे, जिसमें सर्वप्रथम अरबी आक्रमण हुआ और बाद में तुर्की आक्रमण हुआ, ठीक है। ये जो मुहम्मद बिन कासिम है, जो हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था, वो कौन था बच्चों? वो था अरबी, ठीक है। उसके बाद आता है मोहम्मद गजनवी, उसके बाद आता है मोहम्मद गोरी, फिर ये चलता रहता है, ये सब तुर्की होते हैं, ठीक है। ये चीज़ हमेशा आप याद रखना। ये देखिए मैप आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। यहाँ पर है ये ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, ठीक है। ये उस समय कुछ नहीं था, ये अफगानिस्तान और ईरान का नाम चलता था, ठीक है। ये सब इसको हिंदू वर्ष कहते थे, या फिर इस समय तक आते आते इसको हिंदुस्तान के नाम से भी थोड़ा बहुत जाना जाता था, ठीक है। ज़्यादा नाम इतना प्रचलित नहीं था। तो देखिए ये सब, ये अफ़गानी और यहाँ से इसके यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर है, यहाँ पर आते हैं तुर्की और यहाँ पर ये ईरानी, ठीक है। तो ये सब यहीं से ही आते हैं आक्रमण करने के लिए भारत में। यहाँ पर ये पंजाब और यहाँ पर ये मुल्तान और यहाँ पर ये मकरन, ठीक है। तो इसी के रास्ते से होते हुए ये भारत हमेशा आते हैं युद्ध करने के लिए और यहाँ पर दिल्ली पर अपना राज्य जमा लेते हैं, इसलिए इसको दिल्ली सल्तनत कहते हैं, ठीक है। ये जब लड़ रहे थे, ये जो दिल्ली सल्तनत का काल चल रहा था, इस समय एक और आक्रमण हो रहा था जिसे कहते हैं मंगोलों का आक्रमण, ठीक है। मंगोल मंगोल ही बच्चों आगे चल के फ्यूचर में मुगल साम्राज्य स्थापित करते हैं, ठीक है।
तो उसमें जो सबसे फेमस होता है वो होता है चंगेज़ खां और दूसरा होता है तैमूर लंग, ठीक है। ये बार बार आक्रमण करते हैं भारत पे, उनके बारे में भी बताऊंगी वीडियो के लास्ट में, वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। और हाँ, यहाँ पर ये बहुत सारे राजा भी रहते हैं, ये सब राजा आपस में लड़ते रहते हैं। ये इतना लड़ते हैं आपस में जिसकी वजह से ये दूसरे लोग बाहर के आकर इनकी लड़ाइयों के बीच में खुद आकर फंस जाते हैं और इनको सबको एक एक कर कर के क्या करते हैं, ये ख़त्म करते हैं और अपना साम्राज्य धीरे धीरे इस तरह से ये फैला देते हैं, ठीक है। क्योंकि ये राजा आपस में लड़ रहे होते हैं इसलिए काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं, उसका फ़ायदा ये लोग उठा लेते हैं, ठीक है। ये जो थे ना ये तुर्की, इनका एक काम बहुत फेमस था, वो ये था कि यहाँ पर जो भी मूर्तियाँ बनी हुई थी भगवान की, ठीक है, भगवान की या फिर जिसको भी जिस धर्म को भी पूजते थे इस्लाम धर्म के अलावा, उन सबको इन्होंने ख़त्म कर दिया था और सबको इस्लाम धर्म कबूल करने के लिए उत्साया था, ठीक है। चलिए खिलजी वंश के बारे में पढ़ लेते हैं ए टू जेड, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आपके। ध्यान से सुनना होगा, समझना होगा, हिस्ट्री आपको तभी समझ में आएगी, ठीक है। देखिए जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी सबसे पहला यही संस्थापक रहता है। अलाउद्दीन खिलजी, शिहाबुद्दीन अमर खिलजी और कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, ठीक है। नासिरुद्दीन खुशरवाह, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, दो तरह से इनके नाम चलते हैं, अभी आपको यहाँ पर बता देती हूँ। पहला नाम इनके बचपन का कुछ और होता है और जब ये जब राजगद्दी पर बैठते हैं तब इनका नाम ये बदल कर बैठते हैं, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, दो नाम चलेंगे हर किसी के, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। चलिए, खिलजी वंश ने 1290 से 1320 ईस्वी तक भारतीय उपमहाद्वीप के एक बड़े हिस्से पर शासन किया। मैप मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। खिलजी तुर्क अफगान मूल के शासक थे, ठीक है। खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था, ठीक है। आपने मूवी देखी होगी अगर पद्मावती, तो आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि उसमें जो जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी होता है, ठीक है, अगर आपने देखी होगी मूवी तो अभी आपको समझ आ जाएगा। तो यही इसका संस्थापक होता है खिलजी वंश का। ग़ुलाम वंश के अंतिम कमज़ोर बादशाह क्यूमर्स के पतन के बाद एक कुलीन गुट के सहयोग से गद्दी पर बैठा, ठीक है। ग़ुलाम वंश हमने पढ़ा, उसमें हमने फेमस फेमस राजाओं के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद भी और भी छोटे छोटे राजा बनते रहते हैं उसमें सुल्तान, है ना। तो जो सबसे छोटा जो होता है, है ना, लास्ट में वो होता है क्यूमर्स। कौन, क्या नाम होता है उसका? ग़ुलाम वंश का सबसे अंतिम जो होता है कमज़ोर बादशाह, वो होता है क्यूमर्स। अब इसको क्या करता है ये जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी, इसकी हत्या कर देता है। बता दो आपको, जो ये क्यूमर्स है ये एक छोटा सा बच्चा, सिर्फ तीन साल का बच्चा होता है। क्या होता है कि जो भी सुल्तान होता है उसका उत्तराधिकारी उसका पुत्र होता है, तो सुल्तान चाहे किसी भी उम्र में मरे, उसका बच्चा चाहे छोटा किसी भी उम्र का हो, वो राजगद्दी पर बिठा दिया जाता है।
तो ये काफ़ी छोटा होता है उम्र में, तो उसका फ़ायदा उठाता है जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी। यही इनके दरबार में भी रहता है, ठीक है। ये इनके कुछ ना कुछ छोटा अधिकारी रहता है जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी, इसलिए ये फ़ायदा उठा लेता है और ये ग़ुलाम वंश का जो ये छोटा सा बच्चा होता है इसको मार देता है और उसे की चादर में लपेट कर ये उसको नदी किनारे कहीं फेंक कर आ जाता है। ठीक, इस तरह से ग़ुलाम वंश पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और उसके बाद कौन आ जाता है, जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी। ठीक, ये देखिए इतना हिस्सा, इतना हिस्सा जीतता है, ठीक है, ये इतना साम्राज्य इनका होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जलालुद्दीन खिलजी, इनका जो ड्यूरेशन है इनको ज़रूर ध्यान में रखना, 1290 से लेकर 96 ईस्वी तक। जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी, इसका जो सन होता है ये 1290 से लेकर 96, इनका कार्यकाल ये ज़्यादा नहीं होता है ना, ज़्यादा लंबा ड्यूरेशन में ये शासन नहीं कर पाते हैं क्योंकि इनकी उम्र ही अब ज़्यादा हो जाती है। देखिए सत्तर वर्ष की आयु में 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी ने तख्त हासिल किया। किस तरह से किया अभी आपको बताया। जो ग़ुलाम वंश था उसके एक छोटा सा बच्चा था, बहुत ही कमज़ोर बादशाह था, तीन साल का, उसको मारकर ये जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी बैठ जाता है। उसने अपनी राजधानी किलोखरी में बनाई, ठीक है, किलोखरी एक प्लेस है, वहाँ पर इसकी ये राजधानी बनाता है। उसने बलबन के भतीजे मलिक छज्जू को कारा का गवर्नर बनाया। बलबन कौन है? बलबन अगर आपने पहले पार्ट देखा होगा तो आपको ज़रूर पता होगा, ग़ुलाम वंश में ही एक होता है जिसका पूरा नाम है गयासुद्दीन बलबन, ठीक है, ये ग़ुलाम वंश का ही उसमें होता है, एक और गुलाम होता है उसमें। फिरोज़ खिलजी दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसका वहाँ की हिंदू जनता के प्रति उदार दृष्टिकोण था, ठीक है। ये पहला ही ऐसा सुल्तान था जिसे हिंदू के प्रति थोड़ी सी दया भावना इसके मन थी, मन में थी, वरना जितने भी ये थे, है ना, ये सब कैसे थे, हिंदुओं को बिल्कुल नष्ट करने की कगार पर आए थे या फिर उनका धर्म परिवर्तन कर कर उनको इस्लाम बनाना चाहते थे। उसके शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना दक्कन के यादव राज्य की राजधानी देवगिरी पर अली गुरचसप बाद में अल-, अलाउद्दीन खिलजी का हमला हुआ, ठीक है। देखिए सबसे महत्वपूर्ण एक घटना थी जो दक्कन का जो राजा था यादव, ठीक है, दक्कन आपको मैंने बताया है प्रीवियस वीडियो में, काफ़ी बार बताया है, महाराष्ट्र से लेकर थोड़ा सा नीचे का हिस्सा है ना, मतलब पूरा दक्षिण में नहीं, उसके थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा आंध्र प्रदेश, थोड़ा थोड़ा ये हिस्सा आ जाता है, वो होता है दक्कन, ठीक है। ये पूरा उत्तर भारत, ये पूरा दक्षिण भारत, और उसके बीच का थोड़ा सा हिस्सा वो होता है दक्कन, वहाँ पर होता है यादव राज्य, ठीक है। यादव के बारे में आ, ये हमने राजपूत काल में थोड़ा सा पढ़ा है, ज़्यादा नहीं पढ़ा है ना। तो इनकी यादव की राजधानी हमेशा पूछी जाती है, ये होती है देवगिरी। इसको याद करने की ट्रिक मैंने बताई थी, यहाँ दव से इसको पढ़ लेना, दव, ठीक है, ये समझ लेना आप, तो आपको जो ऑप्शंस दिए जाएंगे उसमें आप समझ जाओगे कि यादव की राजधानी है देवगिरी, ठीक है। तो वहाँ पर हमला करता है अलाउद्दीन खिलजी। देखिए मैंने हमेशा आपको बताया कि शुरू में भी आपको बताया था कि इनके दो नाम रहेंगे, ठीक है। पहले एक बचपन का नाम चलेगा और दूसरा जब ये राजगद्दी पर बैठेंगे तो अपना नाम बदल कर ही बैठेंगे, ठीक है।
तो देखिए इसका बचपन का नाम है अली, ठीक है, या फिर अली कहते हैं या फिर गुरशप कहते हैं, ठीक है। क्या लिखा है? गुरश गुरशप, ठीक है, ये इनका नाम है अलाउद्दीन खिलजी का। पद्मावती मूवी देखिए तो थोड़ी सी आपके दिमाग में ये पिक्चर थोड़ी सी क्लियर हो रही होगी, ठीक है। 1296 ईस्वी में अपने सफल अभियान के बाद उसने जिला जलाउद्दीन खिलजी को लूट की संपत्ति उपहार स्वरूप स्वीकार करने के लिए कारा बुलाया और उसकी हत्या कर अलाउद्दीन खिलजी के नाम से गद्दी पर बैठ गया, ठीक है। मूवी में भी आपने यही देखा है। ये जब लड़ाई करके आया था अलाउद्दीन खिलजी, है ना, यादव जो ये जो वंश चल रहा था, यादवों का राजा का वंश चल रहा था, ठीक है, तो उनकी राजधानी देवगिरी पर इसने क्या हमला मोल दिया और वहाँ के बाद हमला करने के बाद जो भी संपत्ति उसको मिली उपहार इसको देने के लिए ये किसको बुलाता है, जलालुद्दीन खिलजी को बुलाता है कि मैं तुम्हें ये संपत्ति देता हूँ उपहार में, और धोखे से इसकी हत्या कर देता है और बाद में अलाउद्दीन खिलजी कहाँ बैठ जाता है, गद्दी पर बैठ जाता है, ठीक है। ये पिक्चर क्लियर है आपके दिमाग में। चलिए, अलाउद्दीन खिलजी, इनका ड्यूरेशन 1296 से 1316 ईस्वी तक। जलालुद्दीन की हत्या 1296 ईस्वी में उसके भतीजे एवं दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने कड़ामानिकपुर, ठीक है, क्या लिखा है, कड़ामानिकपुर इलाहाबाद में कर दी थी, ठीक है। प्लेस का नाम है कड़ामानिकपुर, ये इलाहाबाद में है, यहाँ पर इसकी ये हत्या कर देता है। देखिए जो इस्लामिक धर्म होता है ये मोमिडियंस मोमिडियंस का, ठीक है, इसमें क्या होता है कि शादी किसी के भी साथ कर सकते हैं, बस इसके भाई के साथ नहीं करते हैं ना, जिसके भाई बहन का जो रिश्ता होता है इसमें शादी नहीं होती, बाकी किसी के भी साथ कर देते हैं, ठीक, मतलब परिवार परिवार में ज़्यादातर शादियाँ हो जाती है। तो जलालुद्दीन की हत्या जो ये करता है ना अलाउद्दीन खिलजी, ये इसका दामाद भी लगता है और ये इसका भतीजा भी होता है, ठीक है। कहाँ पर हत्या करता है? इस्लामाबाद में करता है। ट्वेंटी टू अक्टूबर 1296 में अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बना। देखिए सुल्तान कहते थे, राजा शब्द नहीं यूज़ करते हैं, सुल्तान, खान या फिर बादशाह, ये तीन शब्दों का प्रयोग होता है, ठीक है। अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली तथा गुरशाब होता है, ठीक है, गुरशास होता है, ये इसका नाम है बचपन का। लेकिन गद्दी पर बैठा तो क्या नाम रख लिया, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने एवं स्थायी सेना की नींव रखी थी। ये ज़रूर याद रखना, ये क्वेश्चन बनेगा कि ये सेना को नगद वेतन देता था, हाथों हाथ पैसे दे देता था और स्थायी सेना की नींव रखी। स्थायी सेना मतलब कि जो सैनिक है वो चाहे जब तक सेना में काम कर सकता है, ठीक है। दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल स्थायी सेना थी, है ना, सबसे विशाल स्थायी सेना अलाउद्दीन खिलजी के पास थी।
घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। क्या होता है घोड़ा दागना? देखिए, इतने सारे घोड़े हैं सेना में, इतने सारे सैनिक हैं, तो कैसे समझोगे कौन सा घोड़ा किसका है? तो क्या करोगे, इसके इसमें इसने एक प्रथा चला दी थी कि इनके शरीर पे तुम कुछ खोद कर लिख दो जिससे तुम इसकी पहचान कर सको। घोड़े पर तो ऐसा कर दिया, लेकिन सैनिक को कैसे पहचानेंगे? उस समय तो फोटो खींच नहीं सकते थे, इतना ज़्यादा एडवांस थे नहीं लोग। तो ये क्या करते थे, हुलिया को लिखते थे कि नाक कैसी है, आँख कैसी है, रंग रूप कैसा है, इस तरह से एक हुलिया लिख लिया करते थे, जिससे पता चलता कि कौन सा सैनिक कहाँ पर किस तरह की गद्दारी कर रहा है या फिर क्या हलचल कर रहा है, तो इसके हुलिये से ये पता करते थे। ठीक है, अलाउद्दीन ने भू राजस्व की दर को बढ़ाकर उपज वन बाई टू भाग कर दिया था। ठीक है, मतलब कि जितना भी उगाओगे खेत में, है ना, जितना भी उगाओगे उसका आधा हिस्सा इनके दरबार में पहुंचाना पड़ेगा, ये होता है इसका मतलब। ठीक है, भू राजस्व की दर, ठीक है, वन बाई हाफ, अगर जितना भी कुंटल इन्होंने उगाया है उसका पूरा आधा हिस्सा इस इसको देना पड़ेगा अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में। इसने खम्स लूट का धन में सुल्तान का हिस्सा वन बाई फोर्थ भाग के स्थान पर थ्री बाई फोर्थ भाग कर दिया था। ठीक है, अगर आपने थोड़ी मैथ्स अगर अच्छी तरह से पढ़ी है तो आपको पता होगा कि वन बाई फोर्थ और थ्री बाई फोर्थ हिस्सा कितना होता है। ठीक है, जैसे ये एक टुकड़ा है तो इस टुकड़े का वन बाई फोर्थ हिस्सा क्या होगा और one by three by fourth हिस्सा क्या होगा। ठीक है, इतना ये क्या करता था, सुल्तान का हिस्सा पहले इतना हुआ करता था और इसने अब इतना कर लिया। ठीक है, इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तोलने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया। ठीक है, जो भी व्यापारी अगर धोखा कर रहा है, कम तोल के कुछ बेच रहा है, तो उसका शरीर के मांस काट लो, ऐसा इसने आदेश दे दिया। इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली की दृढ़ता से लागू किया। ठीक है, इसको याद रखना, ये क्वेश्चन बनता है इसमें कि मूल्य नियंत्रण प्रणाली सबसे पहले किसने चलाई थी, वो चलाई थी इसने, अलाउद्दीन खिलजी ने। इसका मतलब क्या होता है कि कोई अगर सामान सौ रुपये का इसने फिक्स कर दिया है अलाउद्दीन खिलजी ने, तो वो सौ रुपये में ही बेचेगा, कोई ज़्यादा रुपये में नहीं बेचेगा। ठीक है, ये इसका मतलब हुआ मूल्य नियंत्रण प्रणाली। ठीक है, दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलिक काफूर को भेजा था। ठीक है, किसको? मलिक काफूर को। इसने देखिए मैप में भी हमने देखा था उत्तर भारत को तो जीत लिया था, लेकिन दक्षिण भारत में नहीं गया थे। दक्कन भारत में कहाँ पर गया था? यादव जो राजा था, है ना, यादव राज्य का राजा था, उनकी राजधानी क्या थी? देवगिरी थी, उसको इसने हरा दिया। उसके बाद भी दक्कन के नीचे एक और हिस्सा आता है दक्षिण भारत, वहाँ पर जीत के लिए किसको भेजता है? ये मलिक काफूर को भेजता है। ठीक है, पिक्चर क्लियर हो रही है दिमाग में? इमेजिन करते जाओ, सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं है।
जमीयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाज़ा, सिरी का किला तथा पहजार खंबा महल का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। ठीक है, ये चीज़ें इन्होंने बनवाई थी, इनको याद रखना। एक क्वेश्चन आता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या-क्या चीज़ें बनवाई थी, है ना। क्वेश्चन बनता है ना, ताजमहल किसने बनाया, ये स्मारक किसने बनाया, ये किसने स्तूप बनाया, ये जिससे क्वेश्चन आते हैं। इस तरह से इन चीज़ों ने, इन्होंने भी ये चीज़ें बनवाई थी, इससे भी क्वेश्चन आएंगे। क्या क्या बनाया था इसको एक और बार रीड करके बताती हूँ। जमीयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाज़ा, सिरी का किला तथा पहजार खंबा महल। याद रखना बच्चों, अलाई दरवाज़ा को इस्लामी वस्तु कला का रत्न कहा जाता है। ठीक है, ये इतना सुंदर है दिखने में कि इसको स्थायी इस्लामी वस्तु कला का रत्न कहा जाता है। अलाई दरवाज़ा क्या है वैसे, देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जो था, है ना, ग़ुलाम वंश का संस्थापक, उसने नींव रखी थी कुतुब कुतुब मीनार की। ठीक है, तो जो कुतुब मीनार बनवाया था उसकी सिर्फ नींव रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन उसको पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने और उसका दरवाज़ा बनवाया था किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने। ठीक है, उस चीज़ को बच्चों याद रखना। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ रही है, आपके माइंड में सेट हो गया। अलाई दरवाज़ा कहते हैं और ये बहुत ही फेमस है, इस पर क्वेश्चन ज़रूर आएगा। हम जब एमसीक्यूज़ करेंगे ना हंड्रेड प्लस, उसमें ये क्वेश्चन मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी, इसलिए याद रखना। देवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन ने चलाया था। ठीक है, ये देखिए मैप में अलाउद्दीन के कुछ अभियान हैं। अभियान मतलब कि ये जीत पर निकल गया था, इसको पूरा भारत जीतना था और हर जगह अपने इस्लाम धर्म को पहुंचाना था। जो भी पुराने धर्म चलते आ रहे थे प्राचीन काल से, उनको नष्ट करना था, उनकी मूर्तियों को तोड़ना था। उन जो भी ये लोग थे हिंदू धर्म को ज़्यादा मानते थे, कट्टरपंथी थे जो हिंदू के, उन सबको ख़त्म करने का इसका काम था और अपने इस्लाम धर्म को वहाँ पर पहुँचाना था। तो इसने कहाँ कहाँ पर अभियान किया था? गुजरात में सन one hundred sorry one thousand two hundred ninety eight, ठीक, याद रखना। रणथंभौर ये कहाँ पर है बच्चों? ये है राजस्थान में। 1301 में, बारांगल 1302, मेवाड़ 1303, मालवा 1305, जालोर 1311। ठीक है, मेवाड़, मेवाड़ का आपको पता है, आपने मूवी देखी है ना, अगर देखिए पद्मावती तो आपको पता है राजा रत्न सिंह जो होता है, उनकी पत्नी जो होती है पद्मावती, उसके लिए ये यहाँ पर मेवाड़ पर क्या करता है, हमला बोलता है। सिकंदर ए सानी की उपाधि से स्वयं को अलाउद्दीन खिलजी ने विभूषित किया था। कौन सी उपाधि से? सिकंदर ए सानी। उपाधि मतलब मैंने आपको बताया है, जब भी राजरोहण किया जाता है, है ना, मतलब कि राजा बनता है या फिर वो कुछ जीत कर आता है, युद्ध जीत कर अगर आता है तब ये उपाधि लेते हैं, या फिर राजाभिषेक करते हैं, अपना गद्दी पर बैठते हैं तो ये उपाधि लेते हैं कुछ ना कुछ। तो इसने कौन सी उपाधि ली थी? सिकंदर ए सानी की उपाधि ली थी।
अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को दीवान ए रियासत नियुक्त किया था, ठीक है। ये दीवान ए रियासत क्या है? ये पोस्ट है। अगर आज की बात करें तो एक कलेक्टर का काम क्या हो गया, एक मुख्यमंत्री का काम क्या हो गया, है ना, गृह मंत्री का काम क्या हो गया, तो ठीक इसी तरह से दीवान ए याकूब भी एक तरह की पोस्ट है। जैसे एक कलेक्टर के अंडर में कुछ काम होते हैं, ठीक ऐसे ही दीवान ए याकूब रियासत के अंडर में भी कुछ काम है, तो उसके लिए किसको नियुक्त किया गया है? मलिक याकूब को किया गया है, ठीक है। इस एग्जाम से, एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो रहा होगा। अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी वस्तुओं को परमिट जारी करता था। शहना ए मंडी यहाँ खाद्यान्नों को बिक्री हेतु लाया जाता था। सराय ए अदल यहाँ वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक का तेल एवं अन्य निर्मित वस्तुएं बिकने के लिए आती थी, ठीक है। मतलब इन्होंने कुछ एक जगह फिक्स कर रखी थी जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती थी, है ना। खाद्यान्नों के लिए उन्होंने शहना ए मंडी जगह इन्होंने यूज़ कर रखी थी, एक बना रखी थी। और सराय ए अदल में यहाँ वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी ऐसी चीज़ें बिका करती थी ना। जैसे आज के हमारे बाज़ार होते हैं, सब्जी मंडी अलग होती है, कपड़े की अलग दुकानें होती हैं, मतलब जहाँ कपड़े बिकते हैं वहाँ सिर्फ कपड़े कपड़े बिकते हैं। इस तरह से इन्होंने भी कुछ बना के रखा था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी ज़ियाउद्दीन बरनी की कृति तारीख़ फिरोज़ शाही से मिलती है, है ना। मतलब इसके पास एक बहुत अच्छी आर्थिक नीति थी, इसके अलाउद्दीन के दिमाग में बहुत अच्छी आर्थिक नीति थी। तो ये आर्थिक नीति की जानकारी कहाँ से मिलती है, वो कहाँ लिखी हुई है? वो तारीख़ फ़िरोज़ शाही बुक में लिखा हुआ है, ठीक है, कि अलाउद्दीन खिलजी को आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी थी। और ये किसने लिखा है? इसके जो लेखक है उसका नाम है ज़ियाउद्दीन बरनी, ठीक है। ज़ियाउद्दीन बरनी ने पुस्तक लिखी है तारीख़ फ़िरोज़ शाही। तारीख, ये जो पुस्तकें जो होती हैं उनके ऊपर ज़रूर से क्वेश्चन आते हैं। खज़ाइनुल फतूह ये अमीर खुसरो की पुस्तक है। रिहला इब्न बतूता की बुक है। फुतूहस लातिन ईसामी की कृति है, ठीक है। इनके द्वारा लिखी गई है ये, इनको ज़रूर याद करना, क्वेश्चन आता है, ठीक है। अमीर खुसरो, इब्न बतूता, ईसामी और ये एक और ज़ियाउद्दीन बरनी, ये सब लेखक है, है ना। और ये अलाउद्दीन खिलजी के मतलब उस समय कुछ ना कुछ इन्होंने बुक लिखी थी, ठीक है। तो ये बुक का ज़रूर नाम आप याद रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर थे, ठीक। चरगाई कर दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था। चर का, चराई से आप कैसे याद करोगे? चराई मतलब, चर मतलब होता है चरना, तो चरता कौन है? जो दूध देता है वो पशु। गड़ी कर घरों एवं झोपड़ी पर लगाया जाता था, है ना, एक कर है एक तरफ से।
अलाउद्दीन खिलजी के शासन, कर मतलब क्या होता है कि अगर तुम्हारा कोई पशु चर रहा है या फिर तुम घर में या झोपड़ी में रह रहे हो या बना रहे हो तो तुम्हें उसके बदले यहाँ का जो सुल्तान है जैसे अलाउद्दीन खिलजी, तो उसको कुछ देना होगा, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें तुम करना चाहते हो तो उसके बदले तुम्हें कुछ देना होगा, तो जो कुछ देते हैं ना बदले में उसको ही कर कहते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में 1297 से 1306 ईस्वी तक मंगोलों के छः आक्रमण हुए हैं। कौन है मंगोल? चंगेज खान, ठीक है। चंगेज खान के ऊपर मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगी। मंगोल जो बाद में मुग़ल साम्राज्य का स्थापना ना करते हैं वो बाबर, अकबर, फिर जो बच्चे जो उनके चलते जाते हैं ना औरंगज़ेब, जहांगीर, वो सब उसमें ही आते हैं, मंगोल में ही आते हैं, ठीक है। मंगोल का नाम धीरे धीरे बिगड़ता गया आगे और वो बिगड़ते बिगड़ते क्या हो गया, मुग़ल साम्राज्य के नाम से जाना गया, ठीक है। बाकी वंशज यही था जो समय आक्रमण कर रहा है ना, अलाउद्दीन खिलजी के समय में आक्रमण कर रहा है चंगेज़ खां, उसके बाद आता है तैमूर लंग, है ना। यही सारे लोगों से फिर आगे चल के ये एक साम्राज्य स्थापित करने में सफल हो जाते हैं भारत में, ठीक है। अभी तक तो ये सिर्फ आक्रमण कर रहे हैं। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु 5 जनवरी 1316 ईस्वी को हो गई थी, ठीक है। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, ये इसका बेटा है। किसका? अलाउद्दीन खिलजी का बेटा है कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। 1316 ईस्वी को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा है। इसे नग्न स्त्री पुरुष की संगत पसंद थी। मुबारक खिलजी है ना, ये जो खिलजी है इसका ही, ये जो सॉरी कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी है, उसका नाम शॉर्ट में अगर बोले तो ये है मुबारक खिलजी, है ना, कंफ्यूज मत होना, यही है मुबारक खिलजी। हर जगह पर पूरा नाम यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उसके जो वर्ड जो एक फेमस चलता है वो वर्ड यूज़ किया जाता है ना, तो मुबारक खिलजी यही है। कभी कभार राज दरबार में स्त्रियों का वस्त्र पहनकर आ जाता था। बर्नी के अनुसार, बर्नी कौन है अभी आपको बताया, ज़ियाउद्दीन बर्नी, वो एक लेखक है ना, तो बर्नी के अनुसार मुबारक कभी-कभी नग्न होकर दरबारियों के बीच दौड़ा करता था। मुबारक खान ने खलीफा की उपाधि धारण की थी। खलीफा क्या होता है? जो मुगल जो संरक्षण देता है इस्लामों को, जो भी मुस्लिम होते हैं उनका संरक्षक जो होता है वो होता है खलीफा, मतलब उनके अच्छे के लिए सोचे, उनके लिए जो भी वो कर सकता है वो होता है खलीफा, ठीक है। और जो अपने धर्म को प्रचार प्रसार करता है वो होता है खलीफा। इन ये इस्लाम धर्म में ये वर्ड यूज़ होता है ना। मुबारक के वजीर, वजीर मतलब क्या होता है बच्चों? मंत्री। क्या होता है? मंत्री। आज जिसे हम मंत्री कहते हैं उसको वजीर भी कहते हैं। तो मुबारक के वजीर, मुबारक के मंत्री खुसरो खां, क्या नाम है, खुसरो खां ने 15 अप्रैल 1320 ईस्वी को इसकी हत्या कर दी और स्वयं दिल्ली के सिंहासन पर बैठ गया। ठीक है, ये जो मुबारक है ना, मुबारक खिलजी, इसी का जो मंत्री होता है उसका नाम है खुसरो खां, ये इसकी हत्या कर देता है और सिंहासन पर बैठ जाता है, क्योंकि ये ऐसे कारनामे कर रहा था, अभी आपको पढ़वा दिए तो कौन इसको समझेगा सुल्तान, इसलिए इसकी हत्या कर देता है इसी का मंत्री। खुसरो खां ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की थी। ठीक है, पैगंबर के सेनापति की उपाधि, पैगंबर मतलब आपको पता है, पैगंबर महमूद, ये इनके इस्लाम धर्म में वो हैं जिन्होंने स्थापना की है इस्लामी धर्म की। ठीक है, उनका नाम है पैगाम पैगंबर महमूद, महमूब महमूद सॉरी है ना, महमूद उनका नाम है। उन्होंने ही इस्लाम धर्म की स्थापना की है। ठीक है, कहाँ से की है? मक्का से की है, है ना। ये मक्का एक प्लेस है, वहाँ से इन्होंने की है। और ये कहाँ पर है? ये है अरब में। खिलजी वंश का अंत कैसे हुआ? देखिए, अंतिम खिलजी शासक कुतुबुद्दीन मुबारक शाह है ना, ये किसका बेटा होता है? अलाउद्दीन खिलजी का बेटा होता है। उसके प्रधानमंत्री, मंत्री भी कहते हैं, प्रधानमंत्री भी, वजीर, ठीक है, ये दोनों वर्ड यहाँ पर यूज़ हो रहे हैं। प्रधानमंत्री खुसरो खां ने 1320 में हत्या कर दी, अभी आपको बताया। बाद में तुगलक वंश के प्रथम शासक गयासुद्दीन तुगलक ने खुसरो खां, खुसरो खां का पूरा नाम क्या था? नासिरुद्दीन खुसरो शाह से गद्दी छीन ली तथा तुगलक वंश की स्थापना की। ठीक है, कुतुबुद्दीन को मार देता है खुसरो खां और खुसरो खां से भी गद्दी छीन लेता है गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, तो ये तुगलक वर्ड से आप समझ जाओ कि अब तुगलक वंश शुरू होने वाला है। ठीक है, तो ये है तुगलक वंश के बारे में अब हम पढ़ेंगे। गयासुद्दीन तुगलक, महमूद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक द्वितीय, अबरू बक अबरू बक्र, ना, नासिरुद्दीन, महमूद शाह, नसरत शाह तुगलक, महमूद तुगलक। नाम बहुत सारे हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है, जिसने बहुत अच्छा काम किया हो, कुछ वास्तुकलाएँ दी हो या फिर उनके दरबार में कोई आया हो, तो बस उन्हीं के बारे में हम पढ़ते हैं। तो ये जो सिर्फ फर्स्ट तीन है ना, इन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, बाकी इनके नाम आपको बताने के लिए कि ये सब भी थे। देखिए, अब ये तुगलक के समय में ये इतना साम्राज्य होता है। वैसे मोहम्मद जो खिलजी है ना, अलाउद्दीन खिलजी जो था ना, सॉरी, अलाउद्दीन खिलजी ने भी काफ़ी हिस्सा जीता था, क्योंकि दक्षिण के हिस्से में कहाँ अभियान पे निकल गया था ना, तो अभी आपको बताया था मैप में, यहाँ पर बहुत सारा हिस्सा जीता था। तो यही हिस्सा किसको मिलता है? तुगलक वंश को मिलता है, क्योंकि अब ये दिल्ली की सल्तनत पे गद्दी पर बैठ गया, तो हिस्सा जो जीत कर आया था वो हिस्सा हिस्सा इसके अंडर में हो जाता है। एक राजवंश था जिसने सन 1320 से लेकर सन 1414 तक दिल्ली की सत्ता पर राज किया। ठीक है, ड्यूरेशन ज़रूर याद रखिएगा बच्चों। गयासुद्दीन ने एक नए वंश अर्थात तुगलक वंश की स्थापना की, जिसने चौदह सौ चौदह तक राज किया। इस वंश के तीन योग्य शासक हुए हैं, सिर्फ तीन योग्य हैं, बाकी तो सब ऐसे ही हैं, ठीक है। पहले का नाम है खुद ये गयासुद्दीन, उसका पुत्र मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। उनका ड्यूरेशन है 1325 से लेकर 51 तक, ठीक। और उसका उत्तराधिकारी फिरोज शाह तुगलक है ना, ये इनका ही बेटा होता है, ठीक है। इनका मोहम्मद बिन तुगलक का ये फिर बेटा होता है फिरोज शाह तुगलक। सिर्फ यही फेमस थे, इन्होंने अच्छा काम किया है, बाकी सब ऐसे ही हैं। इनमें से पहले दो शासकों का अधिकार करीब करीब पूरे देश पर था, ठीक है। इनसे पहले दो कौन सा आए हैं? पहला आया है ग़ुलाम वंश, उसके बाद आया खिलजी। तो उनका अधिकार कम से कम पूरे भारत पर ही तो था, ठीक है, करीब करीब पूरे देश पे था। अभी मैप में मैंने आपको बताया तुगलक का, ठीक है। तो तुगलक ने जितना हिस्सा जीता है, ये हिस्सा किसको किसका जीता हुआ था? ये ख़िलजी वंश का जीता हुआ था, और जो बाद में किसको मिल जाता है? तुगलक को, ठीक है। फिरोज़ का साम्राज्य उनसे छोटा अवश्य था, पर फिर भी अलाउद्दीन खिलजी के साम्राज्य से छोटा नहीं था, ठीक है। धीरे धीरे बढ़ा लेते हैं उसको। फिरोज़ की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत पर सल्तनत का विघटन हो गया और उत्तर भारत छोटे छोटे राज्य में बढ़ गया। फिरोज़ कौन है? देखिए ये जो तीसरा आता है ना इनके इसमें, वो है फिरोज़। देखिए ये गयासुद्दीन, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, फिर आया फिरोज़, ठीक है। तो क्या होता है, एक छोटा सा ओवरव्यू दे रहे हैं आपको कि फिरोज़ की मृत्यु के बाद अभी दिल्ली सल्तनत धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है और उत्तर भारत में जितने भी राज्य होते हैं वो छोटे छोटे हिस्सों में बढ़ जाते हैं, मतलब वहाँ पर भी और राजा बनने शुरू हो जाते हैं। तुगलक चौदह सौ चौदह तक शासन कर करते रहे और 1398 में तैमूर द्वारा दिल्ली पर आक्रमण के साथ ही तुगलक साम्राज्य का अंत माना जाता है, ठीक है। तैमूर लंग कौन है? ये भी मंगोल हो, मंगोलों का वंश होने की बात करता है। ये कहता है कि मैं चंगेज खान का वंशज हूँ, ठीक है, तैमूर लंग। उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अब देखिए गयासुद्दीन तुगलक संस्थापक हैं ये, इनका ड्यूरेशन है 1320 ईस्वी से 1325 ईस्वी तक। 5 सितंबर 1320 ईस्वी को खुसरो खां, ठीक है, खुसरो खां कौन है? अभी आपको बताया था खिलजी वंश का है ना। खुसरो खां को पराजित करके गाजी मलिक, है ना। खुसरो खां कौन होता है वैसे? ये जो खिलजी वंश है उनमें जो प्रधानमंत्री होता है ये मार देता है किसको? कुतुबुद्दीन, उनके बेटे को मार देता है, है ना। तो उनके बेटे को ये मार देता है खुसरो खां, ये उनका वजीर होता है। तो इस वजीर को भी कौन मार देता है? ये गयासुद्दीन तुगलक मार देता है ना, ये बताया है मैंने अभी आपको। को पराजित करके गाजी मलिक, है ना, इसका जो रियल नेम है वो है गाजी मलिक। मैंने बताया ना दो नाम चलेंगे इनके, एक जो इनके बचपन का नाम, दूसरा जब ये सीट पर बैठेंगे, गद्दी पर, सिंहासन पर जब ये बैठेंगे तो अपना नाम बदल कर बैठेंगे, है ना बच्चे, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। गाजी मलिक या तुगलक गाजी गयासुद्दीन तुगलक के नाम से 8 सितंबर तेरह बीस ईस्वी को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। ठीक है, नाम बदल लिया तुगलक, क्या बदल लिया, गाजी, तुगलक गाजी से क्या कर लिया इसने, गयासुद्दीन तुगलक कर लिया। ठीक है, गयासुद्दीन ने अलाउद्दीन के समय के लिए समय के लिए गए अमीरों की भूमि को पुनः लौटा दिया। ठीक है, देखो अमीर का मतलब मैंने बताया था आपको, अमीर मतलब होता है सेनापति, राज्यपाल या फिर सूबेदार। ठीक है, अमीर जो इस्लामी धर्म है उसमें अमीर किसे कहते हैं, सेनापति को कहते हैं जो सेना चलाता है, या फिर राज्यपाल जो छोटे राज्य को चला ले, गवर्नर या फिर सूबेदार। ठीक है, वो होता है अमीर। तो अला, अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था कि उनकी भूमि इनसे छीन ली थी, है ना, अमीरों से। तो अब ये गयासुद्दीन ने इनकी भूमि वापस इन लोगों को लौटा दी। इसने सिंचाई के लिए कुएं एवं नहरों का निर्माण करवाया। ठीक है, ज़रूर याद रखना, नहरों का निर्माण करने वाला गयासुद्दीन प्रथम शासक था। ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के समीप स्थित पहाड़ी पर तुगलकाबाद नामक का एक नया नगर स्थापित किया। कहाँ पर? तुगलक ने दिल्ली के समीप स्थित पहाड़ियों पर, है ना, तुगलकाबाद जगह एक नया शहर इसने स्थापित किया। देखिए यहाँ पर हम ना धीरे धीरे शहर बनना शुरू हो जाते हैं और इनके ऊपर क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं कि किसने कौन सा शहर बनाया। रोमन शैली में निर्मित इस नगर में एक दुर्ग का निर्माण भी हुआ है। आप ना गूगल पे सर्च करना दुर्ग किसे कहते हैं, ठीक है, ये दुर्ग जगहों का नाम है। इस दुर्ग को छप्पन कोट के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, किस नाम से? छप्पन कोट के नाम से भी जाना जाता था। ठीक, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु 1325 ईस्वी में बंगाल के अभियान से लौटते समय जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर हो जाती है। जूना खां इनका बेटा है। ये क्या करता है कि गयासुद्दीन तुगलक जब अभियान से लौटकर आता है बंगाल के अभियान से, तो उनके लिए एक छोटा सा महल बनाता है, है ना, उनका स्वागत करने के लिए। तो वो जल्दी जल्दी में बनाता है, तो जल्दी जल्दी में अच्छा बन नहीं पाता है और वो लकड़ी का होता है, तो गिर जाता है उन्हीं के ऊपर, किसके? गयासुद्दीन तुगलक के ऊपर, और ये उसमें दबकर मर जाता है, है ना। इनका बेटा है जुना खान। गयासुद्दीन के बाद जुना खां, है ना, क्या नाम से बैठा अब ये? मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, देखिए नाम बदल लिया इसने, जुना खां ने फिर क्या नाम रखा? मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से दिल्ली पर के सिंहासन पर बैठा। ठीक है बच्चों, हमेशा इस चीज़ को याद रखना कि इनका ही ये नाम है। एक बचपन का नाम हो गया जैसे जुना खां, और जब राजगद्दी इसने संभाली सिंहासन की तो दूसरा नाम बदल लिया मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, अभी इंपॉर्टेंट है, इसने बहुत सारे अच्छे अच्छे काम किए हैं इसलिए। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से 1051 ईस्वी तक।
जौना खान मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से गद्दी पर बैठा, ठीक है। जौना खान या फिर यहाँ पर क्या नाम दे रहा है, जूना खान, है ना। देखिए अलग अलग जगह पर आपको थोड़ा सा नाम में फ़र्क ज़रूर मिलेगा। वह पारसी और अरबी नक्षत्र विद्या, नक्षत्र विद्या, दर्शन शास्त्र, गणित और चिकित्सा का विद्वान था, ठीक है। ये मतलब बहुत ज़्यादा टैलेंटेड आदमी था, ये बहुत कुछ जानता भी था। अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह और बहराइच उत्तर प्रदेश में सलार मौत गाजी के मकबरे पर जाने वाला पहला सुल्तान था, ठीक है। उनके मकबरे पर कोई सुल्तान नहीं पहुंचा था और ये पहला सुल्तान था जो मोइनुद्दीन चिश्ती और सलार मौद गाजी के मकबरे पर गया था। ये पहला सुल्तान था, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवनगरी में स्थानांतरित की और इसका नाम दौलताबाद रखा। देवनगरी का नाम क्या रख दिया इसने? दौलताबाद रखा, ठीक है। देवनगरी कहाँ पड़ रही थी उस समय? दक्कन हिस्से में पड़ती थी। अफ्रीकी मोरक्को यात्री इब्न बतूता लगभग 1333 ईस्वी में भारत आया। सुल्तान ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया। काजी मतलब क्या होता है अभी चलो ये बताइए। अफ्रीका, अफ्रीकी था ये इब्न बतूता, ठीक है। इनके बारे में आपने बहुत सुना होगा पहले कभी। ये यात्री था, ठीक है, इब्न बतूता। जैसे चीनी यात्री आए हैं, मैगस्थनीज एक राजदूत बनकर आया था, ठीक है। चीनी यात्री में हैनसंग आया था, फहान आया था, ठीक है। उनके बारे में मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से बताया। अब ये इब्न बतूता भी एक यात्री था, ये अफ्रीकी यात्री था, ठीक है। इस ड्यूरेशन में आया था 1333, ठीक है। किसके काल में आया था इसको ज़रूर याद रखना, मोहम्मद बिन तुगलक के, ठीक है। किसके? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था, है ना। इसको काजी नियुक्त किया गया। काजी मतलब जो इस्लाम धर्म में विचार विमर्श रखता है, या फिर वो जो जज जैसे होते हैं ना, जज जो होते हैं वो उसे कहते हैं इसमें काजी, ठीक है। जो फैसला सुनाए इस्लाम धर्म के अनुसार वो होता है काजी, ठीक है। 1342 ईस्वी में सुल्तान ने इसे अपने राजदूत के रूप में चीन भेज दिया। उसने दिल्ली में निज़ामुद्दीन औलिया, बदौन में मीरान मुलहिम, मुल्तान में शेख रकनुद्दीन और अजुधान में शेख अलाउद्दीन का मकबरा बनाया, ठीक है। उसके शासनकाल में ज़ियाउद्दीन बरानी और इब्न बतूता उसके दरबार में आए थे। इसको ज़रूर याद रखना, ज़ियाउद्दीन बरानी और इब्न बतूता इनके दरबार में आए थे।
ये कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं। उसकी पांच महत्वाकांक्षी परियोजनाएं थी, ठीक है, कौन सी? पहला, खाली खजाने को भरने के लिए दो आब में कर बढ़ाना, ठीक है, कर को इसने बढ़ा दिया खाली खजानों को भरने के लिए। दूसरा, 1328 ईस्वी में राजधानी को दिल्ली से देवगन देवनगरी ले जाना। और तीसरा, 1329 से 30 ईस्वी में टोकन मुद्रा लाना, ठीक है, जो टोकन मुद्राएं हैं इसने कांसा और तांबा की भी मुद्राएं चलाई जो चांदी के सिक्के के बराबर कहलाती थी। खोरासन अभियान, क्यूराचिल अभियान ये इसी ने करवाए थे, ठीक है। उसने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया, ठीक है, अभी बताया आपको दिल्ली का काजी, काजी मतलब जो इस्लाम धर्म के ऊपर विचार विमर्श रखे और फैसला सुना सके, जज जैसा एक है ना। उसने कृषि का नया विभाग दीवान एक को ही शुरू किया, ठीक है, कृषि का एक विभाग होता है। संपूर्ण दक्षिण भारत उसके जीवन काल में स्वतंत्र हो गया और दो मुख्य राज्यों विजयनगर है ना, जिसका संस्थापक कौन है, हरिहर और बुक्का, 1336 ईस्वी और बहमनी अलाउद्दीन बहमन शाह 1347 का उदय हुआ। देखिए इस चीज़ को याद रखना कि जो ये ये जो सुल्तान है मोहम्मद बिन तुगलक के काल में क्या हुआ था कि जो ये दक्षिण भारत का हिस्सा जो जीत रखा था खिलजी ने, है ना, वो स्वतंत्र हो जाता है, ठीक है, स्वतंत्र हो जाता है। और उस वजह से क्या होता है कि दो राज्यों का वहाँ पर क्या होता है, वो होता है, संस्थापना होती है, ठीक है, दो राज्य वहाँ पर बन जाते हैं। एक विजयनगर बहुत फेमस है, ये क्वेश्चन इसके ऊपर आते हैं, और दूसरा है बहमनी। तो जो विजयनगर है उसका सन है 1336 और बहमनी का जो सन है वो है 1347। इसकी स्थापना किसने की थी? ये दो भाई हैं, है ना, हरिहर और बुक्का, ये भाई हैं। बहमनी की किसने स्थापना की? अलाउद्दीन बहमन शाह ने की, ठीक है। अपने समय के अंतिम प्रमुख विद्रोह का दमन करते हुए 1357 ईस्वी इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। लास्ट में ये एक विद्रोह का दमन करने जाता है। विद्रोह का दमन मतलब बच्चों, कोई विद्रोह कर रहा है तो उसको दबाना, उनको शांत करना कि आप इतना आंदोलन मत करो, विद्रोह मत करो। जैसे आ, अभी आंदोलन करते हैं लोग, विद्रोह करते हैं, जगह जगह टायर फूंक देते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, तो उसको दबाने के लिए वहाँ पर कोई नेता वगैरह कोई जाता है उनको शांत करने के लिए, तो वही होता है विद्रोह का दमन करना, उनको शांत करना। फिरोज शाह तुगलक मोहम्मद तुगलक का चचेरा भाई एवं सिपहसालार रबज का पुत्र था, ठीक है, है ना, ये इसका चचेरा भाई होता है, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक, कौन? फिरोज शाह तुगलक है ना, मैंने स्टार्टिंग में आपको बेटा बता दिया था, सॉरी, ये इसका चचेरा भाई है, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक का भाई होता है।
फिरोज़ का राज्याभिषेक दिल्ली में अगस्त 1351 को हुआ, ठीक है। इसका दो बार होता है वैसे राज्याभिषेक, एक खट्टा जगह कोई होती है उस पर होता है और दूसरा दिल्ली में होता है। किसका? फिरोज़ शाह तुगलक का। खलीफा द्वारा इसे कासिम अमीर उल मोमिन की उपाधि दी गई थी, है ना। क्या है इस उपाधि का नाम? कासिम अमीर उल मोमिन, ठीक, उपाधि का ये नाम है, इनको ये उपाधि दी गई थी। बताया ना, हर किसी को एक उपाधि दी जाती है राजाभिषेक में, या फिर वो कुछ जीत कर आता है तब, है ना, कोई राज्य जीत लेता है। राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत फिरोज़ ने अपने शासनकाल में 24 कष्टदायक करों को समाप्त कर केवल 4 कर लगाए, है ना। बहुत सारे कर लगाए थे इससे पहले लोगों ने, जितने भी आए थे उन सबको ये ख़त्म कर देता है और सिर्फ 4 करों को चलाता है। पहला खराज, जिसे लगान कहते हैं, खुमस युद्ध में लूट का माल, ठीक है, उसके ऊपर कर लगाया जाता है। जजिया एवं ज़कात को वसूल करने का आदेश दिया। जजिया कर क्या होता है आपको बताते हैं। देखिए, जैसे ये सुल्तान है एक, ठीक है, ये सुल्तान है, ये फिरोज़ सुल्तान है, तो इसके अंडर में जो भी साम्राज्य राज्य है वहाँ पर इस्लाम धर्म को छोड़ के जो भी दूसरा धर्म का इंसान अगर रहना चाहता है तो उसके बदले उनको कर देना होगा, या फिर वो अपना धर्म बदल के इस्लाम बन जाए, ठीक है। अगर कर देगा तभी जाकर वो अपने धर्म की रक्षा कर सकता है, वरना नहीं कर सकता, उसको इस्लाम कबूल करना होगा, वरना उसको बहुत सारे कष्ट दिए दिए जाएंगे, ठीक है। इसलिए जजिया कर इतना ज़्यादा फेमस है, उसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं। फिरोज़ तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला पहला मुस्लिम शासक था, ठीक है। ब्राह्मणों के ऊपर कोई कर नहीं लगाया जाता था, लेकिन इसके ऊपर फिरोज़ तुगलक ने ही सबसे पहले जजिया कर लगाया था। फिरोज़ तुगलक ने एक नया कर सिंचाई कर भी लगाया, जो उपज का एक बटा दस भाग था, ठीक है। सिंचाई कर, अगर सिंचाई कर रहे हो, पानी यूज़ कर रहे हो तो तुम्हें उसका भी कर देना होगा। जो उगा रहे हो उसका कर तो देना ही है, इसका भी कर देना होगा। गाय भैंस चरा रहे हो उसका कर भी देना होगा, घर में रह रहे तो उसका कर भी देना होना, ठीक है। इतने सारे कर इनके ऊपर लगा देते थे बेचारों के ऊपर। फिरोज़ तुगलक ने 5 बड़ी नहरों का निर्माण करवाया था, ठीक है। फिरोज़ तुगलक ने 300 नए शहरों की स्थापना की थी। देखिए, ये जो दिल्ली सल्तनत का समय है ना, इस समय जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो है शहरों का निर्माण करवाना, ठीक है। तो इनके ऊपर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। इसने हिसार, फिरोज़ाबाद जो कि दिल्ली में है, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोज़पुर प्रमुख हैं, ठीक है। ये सारे नगरों की इसने स्थापना करवाई थी। इसके शासनकाल में खिजराबाद, टोपरा गांव एवं मेरठ के अशोक के 2 स्तंभों को लाकर दिल्ली में स्थापित किया गया।
ये जो खिजराबाद जो नाम है जगह का, ये जो अलाउद्दीन खिलजी हैं उनके बेटे के ऊपर है, ठीक है। सुल्तान फिरोज़ तुगलक ने अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता के लिए एक नए विभाग दीवान ए खैरात की स्थापना की थी, ठीक है। सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में सबसे अधिक दासों की संख्या करीब एक लाख अस्सी हजार फिरोज़ तुगलक के समय थी। इतने इसके दास थे, गुलाम इसने इतने सारे बना रखे थे, जो कि संख्या सबसे अधिक थी। दासों की देखभाल के लिए फिरोज़ ने एक नए विभाग दीवान ए बंदगान की स्थापना की थी, ठीक। इसने सैन्य पदों को वंशानुगत बना दिया, ठीक है। जो भी सैनिक होते थे उनका जो भी पद होता था, है ना, उनको वंशानुगत बना दिया था। जैसे वंशानुगत ये चल रहे हैं कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, वैसे सैन्य पद को भी इन्होंने वंशानुगत कर दिया था। इसने अपनी आत्मकथा फतूहात ए फिरोज़ शाही की रचना की, ठीक है। ये इसने खुद ने एक बुक का भी लिखी है जिसमें फिरोज़ ये जो फिरोज़ तुगलक है इसने एक बुक लिखी है, उसमें अपनी आत्मकथा लिखी है। इसका नाम या, याद रखना, फतूहात ए फिरोज़ शाही, ठीक है। इसका नाम आ रहा है यहाँ फिरोज़, तो इससे आप इसको याद रख लेना, ये इसकी आत्मकथा है। इसने ज़ियाउद्दीन बर्नी एवं शम्स ए सिराज अफी अफीफ को अपनी संरक्षण प्रदान की, ठीक है। ज़ियाउद्दीन बर्नी और शम्स ए सिराज ये सब कौन है, ये लेखक वगैरह होते हैं, ठीक है। इनको संरक्षण इसने प्रदान किया था। इसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय से लूटे गए 1300 ग्रंथों में से कुछ को फारसी में विद्वान उप उद्दीन द्वारा, ठीक है, विद्वान का क्या नाम है, उप उद्दीन द्वारा दलायते फिरोज शाही नाम से अनुवाद करवाया, ठीक है। इसने कुछ पुस्तकों को लूट लिया है ना, वो बहुत सारे ग्रंथ थे, अब उन ग्रंथों की इसने लैंग्वेज चेंज करवा दी और उसका अनुवाद मतलब प्रकाशन करवा दिया। किस विद्वान ने किया ऐसा, उसका नाम है अपाउद्दीन द्वारा, ठीक है। इसने फारसी भाषा में इनको कन्वर्ट कर दिया और किस नाम से चलाया, दलायते फिरोज शाही के नाम से। इसने चांदी एवं तांबे के मिश्रण से निर्मित सिक्के भारी संख्या में जारी करवाए, जिसे अद्धा एवं विख कहा जाता था। क्या कहते थे इनको, अद्धा या विख कहते थे इन सिक्कों को। फिरोज तुगलक की मृत्यु सितंबर 1388 ईस्वी में हो गई। सुल्तान फिरोज तुगलक ने दिल्ली में कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण करवाया। ठीक है, कोटला फिरोज शाह दुर्ग का इसने निर्माण करवाया। तुग़लक़ वंश का अंतिम शासक नासिरुद्दीन महमूद तुगलक था। क्या नाम था? नासिरुद्दीन महमूद तुगलक। इसका शासन दिल्ली से पालम तक ही रह गया था, है ना। ये ज़्यादा इन्होंने शासन नहीं किया था, बहुत ही कम जगह पे कर पाए थे। किसकी वजह से? इस तैमूर लंग की वजह से। ये बार बार आक्रमण करके इनको डिस्टर्ब कर रहा था। ये कौन है? तैमूर लंग। ये अपना मंगोल होने का दावा करता है। ये बोलता है कि मैं चंगेज़ खान का क्या हूँ, वंशज हूँ। तैमूर लंग ने सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद तुगलक के समय 1398 ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था। ठीक है, नासिरुद्दीन महमूद तुगलक के समय। उसके बाद ही धीरे धीरे इनका पतन होने लगा था। मध्य एशिया से होकर जितने भी भाग्य परीक्षक और विजेता गुजरे हैं, मध्य एशिया से होते हुए, ठीक है। मध्य एशिया आपको पता है कौन सा हिस्सा आता है अपने, मान लो ये भारत है, ठीक है, ये भारत है, यहाँ पर ये ईरान, यहाँ पर ये चीन है ना, तो ये यहाँ का जो हिस्सा है, इतना हिस्सा है, इसको ये यहाँ पर, इसको मध्य भारत कहते हैं, ठीक है। तो मध्य सॉरी मध्य एशिया कहते हैं ना। तो इधर मध्य एशिया से होकर जितने भी भाग्य परीक्षक और विजेता गुजरे हैं उनमें से चार का नाम लोगों को अभी तक याद है। सिकंदर, सिकंदर के बारे में मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। सुल्तान महमूद, फिर चंगेज खां और बाद में आता है तैमूर, ठीक है। ये चार ऐसे लोग हैं जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग रहे हैं अभी तक बहुत सारा साम्राज्य जीतने में। चलो अब पढ़ेंगे सैय्यद वंश के बारे में, ठीक है। इन्होंने कुछ ज़्यादा काम नहीं किया है, इनके ऊपर से बहुत छोटी सी स्टोरी है, ठीक है। कौन कौन फेमस है इसमें? खिज्र खां, मुबारक शाह, महमूद शाह, अलाउद्दीन आलम शाह, ठीक है। इनके नाम कुछ इस तरह से हैं, मिलते भी बहुत हैं, कंफ्यूज ना होना, दो तीन बार बार पढ़ोगे ना तो आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सैय्यद वंश अथवा सैय्यद वंश, ठीक है, दो नाम से इनको जानते हैं, कहीं यहाँ लिखा मिल जाएगा, कहीं ये लिखा मिल जाएगा। दिल्ली सल्तनत का चतुर्थ वंश था जिसका कार्यालय 1414 से 1415 तक रहा, ठीक है। सिर्फ इतना ही समय इन्होंने दे पाए। उन्होंने तुग़लक़ वंश के बाद राज्य की स्थापना की। किसके बाद? तुग़लक़ वंश के बाद। तुग़लक़ वंश का पतन कैसे हुआ अभी आपको बताया, तैमूर लंग ने आक्रमण किया तो उनका पतन हुआ, ठीक है। तो देखिए अब यहीं से स्टोरी जुड़ती है। सैय्यद वंश, देखिए यह परिवार सैयद अंश अथवा मोहम्मद के वंशज माने जाते थे, है ना। महमूद सॉरी मोहम्मद कौन है? मोहम्मद पैगंबर, जिन्होंने इस्लाम धर्म की स्थापना की है। तो ये सैय्यद वंश वाले कहते हैं सैयद कि हम इन्हीं के वंशज हैं, ठीक है। सैय्यद वंश वाले लोग ऐसा कहते हैं कि मैं उनके वंशज से ही हूँ, उनके बच्चे के बच्चे बच्चे के बच्चे हैं हम, ठीक है। तैमूर के लगातार आक्रमण के कारण दिल्ली सल्तनत का केंद्र नेतृत्व पूरी तरह से हताश हो चुका था और उसे 1398 तक लूट लिया गया था। ठीक है, दिल्ली के सल्तनत पे जब तक ये ग़ुलाम वंश, खिलजी वंश, तुग़लक़ वंश बैठे थे तब तक इतनी प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, लेकिन जैसे ही सैयद लोदी यहाँ पर बैठता है तो लूटपाट यहाँ पर मचनी शुरू हो जाती है तैमूर के द्वारा। ठीक है, इसके बाद उथल-पुथल भरे समय में जब कोई केंद्र सत्ता नहीं थी तो सैयदों ने दिल्ली में अपनी शक्ति का विस्तार कर दिया। ठीक है, इन्होंने बहुत आक्रमण कर दिए। उसके बाद जब पता चला कि ये तुग़लक़ वंश ख़त्म हो चुका है तो ये अब जो सैयद थे ये आकर बैठ जाते हैं दिल्ली की गद्दी पर। इस वंश के विभिन्न चार शासकों ने 37 वर्षों तक दिल्ली सल्तनत का नेतृत्व किया। सिर्फ इतने साल ही इन्होंने राज किया। देखिए कौन कौन है। खिज्र खां संस्थापक 1114 से 1421 ईस्वी तक, ज़्यादा साल का कार, इनका कार्यकाल नहीं है। ठीक है, कार्यालय। सैय्यद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। इसने सुल्तान की उपाधि न धारण कर अपने को रेयत ए आला की उपाधि से खुश रखा। ठीक है, ये अपने आप को सुल्तान नहीं कहता था, ये क्या कहता था? रेयत ए आला की। खिज्र खां तैमूरलंग का सेनापति था। कौन था ये? तैमूर, जिसने बार बार आक्रमण किया था ना, ठीक है, तुग़लक़ वंश को ख़त्म करने में, उसका ही ये सेनापति था। क्या था बच्चों? सेनापति। इसको याद रखना, ये उनका सेनापति था। ठीक है, भारत से लौटते समय तैमूरलंग ने खिज्र खां को मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का शासक नियुक्त कर दिया। मैप में मैंने आपको बताया था मुल्तान प्लेस कहाँ है, लाहौर कहाँ है। लाहौर आपको पता है पाकिस्तान में है और दीपालपुर है ना, वहीं की उन जगहों पर ये इसको सेनापति घोषित कर देता है। ठीक है, मतलब उसको दे देता है और तैमूरलंग वापस अपनी जगह पर चला जाता है जहाँ से आया था। ठीक है, इन सबको जीतता है, तोड़फोड़ करता है, लूट मचाता है और वापस ये चला जाता है अपनी जगह पर, और जो जगह ये जीत कर जाता है वहाँ पर एक सेनापति छोड़ के चला जाता है। तो वो एक खिज्र खां जो होता है यही स्थापना करता है फिर किस वंश की? सैय्यद वंश की, है ना, क्योंकि तैमूरलंग तो पूरा ख़त्म करके चला जाता है तुग़लक़ वंश को, तो अब ये सैय्यद वंश जो होता है ये आकर वहाँ पर बैठ जाता है। होता ही एक्चुअल में सेनापति है तैमूरलंग का। ठीक है, खिज्र खां नियमित रूप से तैमूर के पुत्र शाहरुख को कर भेजा करता था। खिज्र खां ने अपने आप को कभी सुल्तान नहीं मारा माना, क्योंकि ये एक तरफ से ये तो सेनापति था, है ना, और ये किसी के अंडर में काम कर रहा था, किसके? तैमूर लंग के, इसलिए इसको कर भी देना होता था। किसको? शाहरुख खां को, है ना। शाहरुख खां कौन है? ये तैमूर का बेटा है। खिज्र खां की मृत्यु बीस मई 1421 में हो गई थी। ठीक है, कब? 20 मई 1421 की इसकी।
मुबारक शाह, अब आता है मुबारक शाह। खिज्र खां का पुत्र है मुबारक खां, ठीक है, मुबारक खान। अब ये खान की उपाधि से भी बैठते हैं इसमें। खान भी वही होता है जो मुस्लिम राज्य का वो होता है, राजा वगैरह होता है ना। वैसे सुल्तान भी एक उपाधि हो गई, खान भी एक उपाधि हो गई, ठीक है। खिल ये जो खलीफा चलते हैं वो भी एक इनके इसमें सॉरी एक पोजीशन है ये, खलीफा, खान, सुल्तान, ठीक है। तो इसका पुत्र है, खिज्र खां का पुत्र है मुबारक खान। तो इसने कौन सी उपाधि ली है? शाह की उपाधि ली है। याहिया बिन अहमद सरहिंदी को मुबारक शाह का संरक्षण प्राप्त था, ठीक है। इसकी पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में सैय्यद वंश के विशेष में जानकारी मिलती है। किसने लिखी है तारीख ए मुबारक? ये याहिया बिन अहमद सरहिंदी ने लिखी है, ठीक है। यमुना के किनारे मुबारकबाद की स्थापना मुबारक शाह ने की थी। क्या नाम है जगह का? मुबारकाबाद, ठीक है, मुबारकाबाद। इसकी स्थापना मुबारक शाह ने की थी। सैय्यद वंश का अंतिम सुल्तान अलाउद्दीन आलम शाह 1445 से 1450 ईस्वी तक शाह था, ठीक है, ये रहा था अंतिम शाह सुल्तान यही था। सैय्यद वंश का शासन करीब 37 वर्षों तक ही रहा, ठीक है, ज़्यादा टाइम तक इन्होंने शासन नहीं चलाया। अब बात करते हैं लोदी वंश के बारे में। इन्होंने क्यों ज़्यादातर समय तक नहीं चला पाया? क्योंकि ये किसी के अंडर में काम कर रहे थे। किसके? तैमूर लंग के अंडर में काम कर रहे थे। तुग़लक़ वंश को समाप्त कर दिया था तैमूर लंग ने। तैमूर लंग का वो सेनापति था जिसका नाम है खिज्र खां। क्या नाम है? खिज्र खां, ठीक है। ये उसका सेनापति होता है और सेनापति होने की वजह से ये कभी भी ज़्यादा टाइम तक शासन उसमें नहीं कर सकता है, इसलिए कुछ समय तक शासन कर पाता है, उसके बाद इनके वंशज खत्म हो जाते हैं। अगर ये स्वतंत्र होता, अपने हिसाब से कर पाता, तो ये ज़्यादा टाइम तक शासन करता, लेकिन ये अंडर में था तैमूर लंग के, इसलिए ज़्यादा टाइम तक शासन नहीं कर पाया। अब आता है लोदी वंश। बहलोल लोदी, सिकंदर शाह लोदी और इब्राहिम लोदी, ठीक है, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए इनको जानना ज़रूर। लोदी डेस्टिनी है। अब ये देखिए इनका साम्राज्य धीरे धीरे कम हो गया है ना। जब हम पढ़ रहे थे ग़ुलाम वंश, उसके बाद ख़िलजी वंश और तुग़लक़ वंश, तो ख़िलजी वंश के समय में ये बहुत ज़्यादा फैल गए थे और तुग़लक़ वंश को वही चीज़ मिली जो खिलजी ने जीत रखी थी, इसलिए उनका भी साम्राज्य थोड़ा बड़ा था। लेकिन सैयद में धीरे धीरे ख़त्म हो गया है ना। मतलब देखिए तुग़लक़ वंश जैसे ही ख़त्म होता है ना, तो ये जो छोटी छोटी जो जगह होती है यहाँ पर भी राजा बनकर उठ जाते हैं अलग अलग, ठीक है, अलग अलग सुल्तान बन जाते हैं, अलग अलग खान बन जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये जो ये जो एक चीज यहाँ पर साम्राज्य पूरा बना के रखा था खिलजी ने, है ना, अलाउद्दीन खिलजी ने। अब तुग़लक़ वंश फिर बाद में उनके आते हैं, उनके ख़त्म होने के बाद यहाँ छोटी छोटी जगह पर भी बहुत सारे इनके सुल्तान बनने शुरू हो जाते हैं, तो इनके पास सिमट कर बस इतना सा हिस्सा रह जाता है। अब कहाँ? लोदी वंश में।
बहलोल लोदी संस्थापक 1451 से 1489 ईस्वी तक। सन ज़रूर याद रखना बच्चों, तभी आपके दिमाग में कड़ी जुड़ी रहेगी। बहलोल लोदी ने 1451 ईस्वी में लोदी राजवंश की स्थापना की और 1489 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। सैय्यद वंश के अंतिम शासक आलम शाह ने बहलोल लोदी के पक्ष में दिल्ली सल्तनत के सिंहासन पर स्वेच्छता से त्याग कर दिया। अब देखो यहाँ पर अभी हमने जो पढ़ा था, इनका जो लास्ट का था, ये अंतिम शासक सैय्यद वंश का कौन था, ये था अलाउद्दीन आलम शाह। ठीक है, तो ये जो अलाउद्दीन आलम शाह होता है, इसी ने अपनी मर्जी से क्या किया, ये स्वत स्वच्छता से ये त्याग कर देता है सिंहासन का। ठीक है, और उसके जगह पर ये बिठा देता है बहलोल लोदी को। ठीक है, इनकी कुछ खास लड़ाई नहीं होती है, अपनी स्वच्छता से ये त्याग कर देता है। ठीक है, छोड़ देता है कि ठीक है तुम आकर यहाँ पर बैठ जाओ। बहलोल लोदी अफगान मूल था। ठीक है, अभी अफगान मूल का था। उसके पहले जो भी हमने पढ़े हैं, दिल्ली सल्तनत के पूरे पांच वंश होते हैं, है ना। गुल खिला तू साले, मैंने एक ट्रिक आपको बताई थी। तो गुल से हो गया ग़ुलाम वंश, खिला से हो गया खिलजी वंश, तू से हो गया तुगलक वंश, स से हो गया हो गया सैय्यद वंश और ल से हो गया लोदी वंश। तो जो ये आखिरी का जो ये लोदी वंश है, ये अकेला ऐसा होता है जो अफगान मूल का होता है, बाकी सब तुर्क मूल के होते हैं। ठीक है, वह एक पश्तून परिवार में पैदा हुआ था। बहलोल लोदी सैय्यद वंश में महमूद शाह के शासनकाल के दौरान सरहिंद का राज्यपाल था, जो वर्तमान पंजाब में फतेहगढ़ साहिब में स्थित है। बहलोल लोदी ने दिल्ली सल्तनत में बैठने के बाद बहलोल शाह गाजी की उपाधि धारण की थी। कौन सी? बहलोल शाह गाजी की उपाधि। ठीक है, देखिए ये जो बहलोल लोदी है, पहले सैय्यद वंश के शासनकाल में ये राज्यपाल हुआ करता था ये। ठीक है, उसने सरहिंद के एक हिंदू सुनार की बेटी से शादी की। किसने? बहलोल लोदी ने सरहिंद सुनार की एक लड़की से शादी करी। बहलोल लोदी ने बहलोल सिक्के का प्र, प्रचलन किया। वह अपने सरदारों को मकसद ए अली कहकर पुकारता था। वह अपने सरदारों के खड़े रहने पर स्वयं भी खड़ा रहता था। इनका ड्यूरेशन है 1489 से 1517 ईस्वी तक। बहलोल लोदी का पुत्र निज़ाम खां 17 जुलाई 1489 ईस्वी में सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। ठीक है, ये उपाधि ले ली इन्होंने सुल्तान सिकंदर शाह, और इनका रियल नाम था निज़ाम खां। किसका? सिकंदर शाह लोदी का। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की। ठीक है, सिकंदर लोदी ने ही आगरा शहर की स्थापना की है। कौन से सन में? 1504 में।
भूमि के लिए मापन के पैमानिक पैमाना गाजे सिकंदरी का प्रचलन सिकंदर लोदी ने किया था। ठीक है, भूमि के लिए मापन में प्रमाणिक पैमाने के लिए ये क्वेश्चन आएगा, इसको याद रखना है ना। गजे सिकंदरी का प्रचलन सिकंदर लोदी ने किया था। क्यों? क्योंकि भूमि को मापने की एक प्रमाणिक पैमाना है ये। गुलरुखू शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सिकंदर सुल्तान सिकंदर लोदी था। ठीक है, गुलरुखी है ना, गुलरुखी शीर्षक से ये फारसी कविताएं भी लिखा करता था। सिकंदर लोदी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया। आगरा इसने स्थापित भी की और आगरा को ही इसने एक नई राजधानी अपनी बनाया। इसके आदेश पर संस्कृत में एक आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में फरहंगे सिकंदरी के नाम से अनुवाद हुआ। देखो, इन लोगों की लैंग्वेज थी फारसी, ठीक है, इनकी भाषा फारसी ही रही है। क्वेश्चन आएगा कि दिल्ली सल्तनत में कौन सी भाषा चलती थी, तो वो फारसी लैंग्वेज है। ठीक है, ये क्या कर रहे थे, जितने भी ग्रंथ वगैरह होते हैं इनकी ये लैंग्वेज चेंज करते फारसी में और उनका एक अलग नाम रखकर ये उनका प्रकाशन कर देते हैं। ठीक है, अब आयुर्वेदिक ग्रंथ का क्या नाम रखा इन्होंने, फरहंगे सिकंदरी। इसने नगरकोट में ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को मांस तोलने के लिए दे दिया था। इसने मुसलमानों को ताजिया निकालने एवं मुसलमान स्त्रियों को पीरों तथा संतों के मज़ार पर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया था। ठीक है, ये ताज़िया निकाला करते हैं, है ना, इनके इसमें जैसे हमारे हिंदू में कलश यात्रा निकलती है, इनके इसमें भी इसी तरह से ताज़े वगैरह भी निकालते हैं। लेकिन इसने क्या मुसलमान स्त्रियों को पीरों तथा संतों के मज़ार पर जाने से भी मना कर दिया था। ठीक, गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु 21 नवंबर 1517 ईस्वी को हो गई थी। इब्राहिम लोदी, ठीक है, अब ये लास्ट है इस वंश का, इसको ध्यान से सुनना। इसी दिन इसका पुत्र इब्राहिम इब्राहिम शाह की उपाधि से आगरा के सिंहासन पर बैठा। 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर से हारा था। ठीक है, इसको याद करवाने की भी एक ट्रिक है और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ है वो किन के बीच में हुआ है, वो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। बाबर कौन है, यही तो मुग़ल है। ठीक है, इतने जो मंगोल जो आक्रमण कर रहे थे उन्हीं की वंशज है ये बाबर, और ये मुग़ल कहकर अब आया था अपने आप को।
ठीक है, और उसकी डेट क्या है? 21 अप्रैल 1526। ठीक है, 1526 इस युद्ध में वह मारा गया था। बाबर को भारत पर आमंत्रण करने का निमंत्रण पंजाब के शासक दौलत खान लोदी और मेवाड़ के राजा राणा संगा ने दिया था। ठीक है, बाबर को इसी ने ही बुलाया था। किन दो राजाओं ने? दौलत खान लोदी और राणा संगा ने। ठीक है, क्यों? इसके पीछे भी एक स्टोरी है, वो जो हम आगे चलकर पढ़ेंगे। ये आपस में लड़ बहुत ज़्यादा रहे थे, इस वजह से इन्होंने किसको बुलाया था? बाबर को, एक दूसरे के ऊपर आक्रमण करने के लिए। ठीक है, मोट की मस्जिद का निर्माण सिकंदर लोदी के वजीर द्वारा कराया गया था। देखिए, तैमूर लंग कौन है उसके बारे में जानते हैं, इनका नाम बार बार आ रहा है। तैमूर लंग की वजह से तुगलक शासक जो वंश था वो ख़त्म होता है, उसके बाद सैय्यद वंश बैठता है। ठीक है, उनके बाद आते हैं लोदी वंश। तो ऐसा क्या होता है कि तैमूर का नाम इतना क्यों आ रहा है बीच में और चंगेज़ खां का नाम क्यों ले रहे हैं हम बार बार बीच में, इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, मैप जैसा आपने देखा है उसमें आपको बता देते हैं एक और बार कि जब ये ये पाँच दिल्ली सल्तनत के ऊपर बैठे थे, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, तब उस समय ये मंगोल भी बीच में आक्रमण कर रहे थे भारत पर आने के लिए। ठीक है, चलिए अब इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। चंगेज़ खां और उसके मंगोल भी बेरहम और बर्बादी करने वाले थे, पर वे अपने ज़माने के दूसरे लोगों की तरह ही थे। ठीक है, ये काफ़ी बेरहम लोग थे। वैसे जितने भी अभी तक हमने पढ़े ये काफ़ी ज़्यादा बेरहम लोग थे, लेकिन उनसे भी ज़्यादा अगर कोई बेरहम था तो वो था चंगेज़ खां और दूसरा था तैमूर लंग। तैमूर लंग का नाम सबसे शीर्ष पर आता है। ये इंसान बहुत ही खतरनाक था उस समय, लेकिन तैमूर उससे बहुत ही बुरा था। अनियंत्रित और पैशाचिक क्रूरता में उसका मुकाबला करने वाला कोई दूसरा नहीं था। अनियंत्रित और पैशाचिक मतलब ये खुलेआम किसी का भी कत्ल करता और कुछ भी कर देता था ये इंसान। ठीक है, ये काफ़ी खतरनाक इंसान था। कहते हैं एक जगह उसने 2000 जिंदा आदमियों की एक मीनार बनाई और उन्हें ईंट के और गारे से चुनवा दिया। ठीक है, 2000 लोगों को जिंदा इसने चुनवा दिया। तैमूर लंग दूसरा चंगेज़ खां बनना चाहता था। वह चंगेज़ खां वंशज होने का दावा करता था। ठीक है, चंगेज़ खां खुद एक बहुत ही बेरहम इंसान था। कहते हैं कि चंगेज़ खां ने करीबन चार करोड़, है ना, चार करोड़ लोगों को मारा था। कितने? चार करोड़ लोगों की इसने हत्या कर दी थी। कहते हैं चंगेज़ खां इंसानों को भी मार के खा जाता था। जो ये मंगोल लोग थे, है ना, इनका जो ग्रुप था, इंसानों को मार के खा जाते, कोई भी जानवर होता उसको मार के खा जाते। काफ़ी बर्बर जाति के थे, काफ़ी खाना बदोश लोग थे ये। तो तैमूर लंग भी उनके जैसा ही बनना चाहता था।
वह चंगेज का वंशज होने का दावा करता था, लेकिन असल में वह एक तुर्की था। ठीक है, वह लंगड़ा था इसलिए तैमूर लंग कहलाता था। नाम तैमूर था, लंग इसलिए क्योंकि ये लंगड़ा था। वह अपने बाप के बाद सन 1369 ईस्वी में समरकंद का शासक बना। इसके बाद ही उसने अपनी विजय और क्रूरता की यात्रा शुरू कर दी। ठीक है, ये कहाँ का शासक बना था? समरकंद का शासक बना था। ठीक है, तैमूर लंग ने जब आक्रमण किया था ना तुगलक के वहाँ, तुगलकों के ऊपर, तब वहाँ पर ये तुगलक के ऊपर इसने आक्रमण किया और वहाँ पर एक सेनापति छोड़ के गया था क्रिज खा। क्या नाम था उसका? क्रिज खा नाम था, खिज्र खा, है ना, खिज्र खा को ही छोड़कर गया था। वही बाद में सैय्यद वंश की स्थापना करता है। तो यही ये बार बार यहाँ पे लड़ाई करके आता, लड़ाई करने आता, कुछ हिस्सों को जीतता और वापस अपनी जगह चला जाता समरकंद में। कहाँ पर? समरकंद में चला जाता। ठीक है, जहाँ भी ज़्यादा जाता बस वहाँ पर कत्ल करके ही आता। वह बहुत बड़ा सिपहसलार था, सिपहसलार था, लेकिन पूरा वहशी भी था। मध्य एशिया में मंगोल लोग इस बीच में मुसलमान हो चुके थे और तैमूर खुद भी मुसलमान था। ठीक है, तो जो ये मंगोल लोग थे, है ना, ये पहले मुसलमान नहीं थे। ये जो चंगेज़ खान आपको नाम ऐसा लग रहा है, लेकिन ये कोई मुसलमान नहीं था। ठीक है, उसका जो रियल नाम था ना, ये क्वेश्चन आएगा, तेमुचिन था नाम। क्या था? तेमुचिन, है ना, तेमुचिन रियल नाम है चंगेज़ खान का। ठीक है, पहले उसका वो नाम था, वो कोई मुसलमान नहीं था, वो हमेशा क्या करता था, मुसलमानों का सफाया करता था। कौन? चंगेज़ खां। और ये जो तुर्की थे ये क्या करते थे, मुसलमान बढ़ाते थे, है ना, अपना इस्लाम धर्म फैलाते और चंगेज़ खान उन सबको ख़त्म करता। ठीक है, तो कुछ समय बाद क्या होता है, मंगोल जो लोग होते हैं वो धीरे धीरे मुसलमान बन जाते हैं और तैमूर खुद भी एक मुसलमान था, इसलिए क्या कहता है कि मैं चंगेज़ का वो वंशज हूँ। लेकिन जो चंगेज़ खां है एक्चुअल में ये मुसलमान नहीं था, वो एक नॉर्मल इंसान ही था। ठीक है, उसका रियल नाम क्या है एक और बात सुन लो, उनका उसका रियल नाम है चंगेज़ खान का तेमुचिन। ठीक है, ये क्वेश्चन आएगा। लेकिन मुसलमानों से पल्ला पाला पड़ने पर वह उनके साथ ज़रा भी मुलायमत नहीं बरतता था। ठीक है, जहाँ जहाँ वह पहुँचा उसने तबाही और बला और पूरी मुसीबत फैला दी। नरमुंडों के बड़े बड़े ढेर लगवाने में उसे खास मज़ा आता था। लोगों को ये मारता और उनकी गर्दनें इकट्ठी करता। क्या करता ये मारता और उनकी गर्दनें इकट्ठी करता, उनको देखता और बड़ा खुश होता। पूर्व में दिल्ली में लगाकर पश्चिम में एशिया को चक तक उसने लाखों आदमी कत्ल कर डाले और उनके कटे सिरों को स्तूपों की शक्ल में जमवाया। ठीक है, मार देता सबको और क्या करता, उनके चेहरों को ऐसे ऐसे लगा देता और स्तूप जैसा बना देता। ठीक है, इतना ख़राब था ये इंसान।
मतलब जो ये चंगेज़ खां और जो तैमूर लंग थे ये काफ़ी ख़राब लोग हुआ करते थे, ये काफ़ी गंदे भी रहते थे। चलिए ये हमने सारी चीज़ें पढ़ ली, अच्छी तरह से डिस्कस कर लिया, ए टू जेड आपको समझा दिया। अब इससे रिलेटेड जो थर्ड वीडियो आएगी उसमें हम हंड्रेड से भी ज़्यादा एमसीक्यूज़ को कवर करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अगर आपने ध्यान से अच्छी तरह से सुनी और समझी है तो इससे रिलेटेड कभी भी इन फ्यूचर में एक भी क्वेश्चन अगर आता है तो आप उसको गलत नहीं करोगे, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। जब तक के लिए थैंक यू।